भारत की National Education Policy 2020 के इम्प्लीमेंटेशन का एक प्रमुख अंग है National Credit Framework. इसका उद्देश्य है भारतीय शिक्षा प्रणाली को सशक्त करना। आज सभी छात्र इस प्रणाली और इसकी व्यवस्थाओं को अच्छे से समझना चाहते हैं। इससे जुड़ी तमाम जिज्ञासाओं का निवारण करने के लिए आज हम मिलने जा रहे हैं AICTE के मेंबर सेक्रेटरी आदरणीय श्री राजीव कुमार से। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
आ, हम जानते हैं कि NEP के क्रियान्वयन को लेकर आपने बहुत काम किया है और और काफ़ी एफर्ट्स आपके गए हैं। सो, आज हम थोड़ा जानकारी चाहेंगे National Credit Framework के बारे में, जिससे कि you know छात्रों की जितनी भी जिज्ञासाएं हैं वो उनको एक जवाब मिल सके। तो सबसे पहले तो आप कृपया करके ये बताइए कि National Credit Framework एक्चुअली में है क्या?
National Credit Framework ने NEP को लागू करने का एक जरिया है जिसमें हमने एजुकेशन को लेवल्स में डिवाइड किया है। क्योंकि हम higher education के बारे में बात कर रहे हैं तो मैं higher education तक ही अपने विचारों को सीमित रखूंगा। जैसे अगर हम कहें टेंथ को लेवल थ्री पे रखा गया है, अगर हम आज की शिक्षा प्रणाली से कंपेयर करें तो टेंथ को लेवल थ्री पे रखा गया है, इलेवेंथ को लेवल थ्री पॉइंट फाइव पे, ट्वेल्थ को फोर पे, और इसी तरीके से subsequent of year of learning adds एक आपके क्वालि आपके फ्रेमवर्क में और आपके लेवल में पॉइंट फाइव की बढ़ोतरी करता है। तो इस तरीके से अगर हम कहें कि जो बीटेक है, फोर ईयर बीटेक ट्वेल्थ के बाद में अगर बच्चा जिसका एडमिशन लेता है वो सिक्स लेवल पे बाहर आता है और हाईएस्ट लेवल एट है जो पीएचडी का है। तो इस तरीके से शिक्षा को हर ईयर की लर्निंग को एक लेवल के रूप में बांटा गया है। तो ये National Credit Framework का एक प्रमुख विशेषता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, ये क्यों बांटा गया है?
जी, मतलब इससे छात्रों को क्या लाभ मिल सकते हैं ये वो जरूर जानना चाहेंगे।
बिल्कुल, तो जैसे कि मैंने कहा कि टेंथ एक लेवल तीन पे है। अगर कोई बच्चा vocational education में लेवल थ्री का एक लेवल थ्री अटेन करने के बाद वो आता है और उसका मन करता है कि वो रेगुलर एजुकेशन में, जो नॉर्मल एजुकेशन है, उसमें अपनी आगे की शिक्षा पढ़े, तो ये प्राव इस क्रेडिट फ्रेमवर्क से ये आसानी हो जाती है कि कोई भी एक बच्चा किसी भी स्ट्रीम से हो, वो दूसरे स्ट्रीम में जाने के लिए वो इससे आराम से जा सकता है। अगर उस पर लेवल तीन है तो वो तीन दशमलव पाँच में जाने के लिए वो नॉर्मल एजुकेशन में भी जा सकता है। तो ये इसका सबसे बड़ा लाभ है। फिर ये नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, वो कैसे जाएगा?
जी।
कैसे जाने के लिए अगर हम vocational education की बात करें जिसमें हम स्किल कंपोनेंट हमारा बहुत ज़्यादा होता है, स्किल कंपोनेंट ज़्यादा होने के कारण उसका एजुकेशनल गैप अगर वो नॉर्मल एजुकेशन में जाता है तो कुछ रह जाता है। तो संस्थानों की ये जिम्मेदारी बनती है कि उसके नॉलेज गैप को, अगर वो बच्चा vocational education से नॉर्मल एजुकेशन में जा रहा है तो उसके नॉलेज गैप को वो आइडेंटिफाई करे कि उसके नॉलेज गैप्स क्या हैं, और उन नॉलेज गैप्स को आइडेंटिफाई करके उनको वो पेपर बताए बच्चे को कि आप ये ब्रिज पेपर कोर्सेज के रूप में ये पेपर कर लीजिएगा। पेपर अटेंड करने के बाद आप वोकेशनल से एजुकेशन की लर्निंग ज़्यादा है उसमें आप आराम से जा सकते हैं। तो संस्थानों की जो जिम्मेदारी है वो लर्निंग गैप्स आइडेंटिफाई करने की जो जिम्मेदारी संस्थानों की है और उनको वो करना पड़ेगा। और उसको करने के सरकार ने किस तरीके से किया जाए इसके ऊपर भी बहुत सारा काम किया है। बहुत सारे संस्थानों के कुछ इसमें विचार थे, उनको कुछ दिक्कतें आ रही थी, सरकार से कुछ क्लेरिफिकेशन चाह रहे थे। तो ये सब इशू जब इसको इम्प्लीमेंट किया संस्थानों ने, ये आए और इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए सरकार ने बहुत सी एस ओ पीज़ बनाई। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि भारत सरकार ने, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने एक कमेटी बनाई जिसका जो मेन दायित्व था कि NCrF को संस्थानों में इम्प्लीमेंट करने के लिए जो दिक्कतें आ रही हैं उनको दूर करने के लिए स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स बनाए। तो उसमें यूजीसी के चेयरमैन के अंडर ये कमेटी थी, मैं भी उसका एक सदस्य था। उसमें स्किल्स के भी लोग थे, टेक्निकल एजुकेशन के भी लोग थे और एजुकेशनलिस्ट भी थे। तो उस कमेटी ने तो उस कमेटी ने डिसाइड किया कि हम इस विषय को तीन भागों में विभाजित करते हैं, एक उच्च शिक्षा, एक स्कूली शिक्षा और एक vocational education. एक कमेटी को उन्होंने दायित्व दिया कि उच्च शिक्षा, higher education में किस तरीके से National Credit Framework को लागू करने के लिए standard operating procedures SOPs draft करें। तो उस कमेटी ने वो एसओपीज ड्राफ्ट किए। उस कमेटी को मैंने चेयर किया। उसमें वाइस चांसलर्स, एजुकेशनलिस्ट और बहुत से लोग आए। वो हम लोगों ने अपनी उसमें बहुत चर्चा की, आईआईटी से चर्चा की, देश के प्रमुख संस्थानों से चर्चा की और जो एजुकेशन से जुड़े लोग हैं उनसे हमने विचार विमर्श किया। उसके बाद हमने एसओपीज ड्राफ्ट किया। वो एसओपीज ड्राफ्ट करने के बाद हमने वो यूजीसी को सबमिट किया। वो एसओपीज यूजीसी में कंसिडरेशन में है और मुझे उम्मीद है वो आजकल में एसओपीज़ वो जारी होंगे।
तो सर, इसके कार्यान्वयन को लेकर जो दिक्कतें, जो चैलेंजेस इंस्टीट्यूशंस ने फेस किए, वो किस तरह के थे जिसके लिए आपको आगे और काम करना पड़ा?
विकास, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। मैं आपको बताना चाहूँगा जो सबसे बड़े चैलेंजेस हमारे संस्थानों को आ रहे थे वो था मल्टीपल एंट्री एग्जिट। एक बच्चा किस तरीके से अपनी शिक्षा को कोर्स के बीच में छोड़कर जा सकता है, किस तरीके से वो दोबारा अंदर आ सकता है, किस तरीके से स्किल के कोर्सेज को शिक्षा में ब्लेंड किया जा सकता है, कितने स्किल के कोर्सेज काउंट किए जा सकते हैं, कैसे क्रेडिट्स का एक्युमुलेट किया जा सकता है, उनको रिडीम किया जा सकता है। तो इस टाइप के बेसिक क्वेश्चंस संस्थानों के मन में थे। एक और विषय था कि गैप्स किस तरीके से आइडेंटिफाई किए जाएंगे, जो लर्निंग गैप्स हैं या स्किल गैप्स हैं वो किस तरीके से आइडेंटिफाई किए जाएंगे। तो इस टाइप के क्वेश्चंस संस्थानों के मन में थे। किन किन स्किल कोर्सेज को काउंट किया जा सकता है, किन किन को नहीं काउंट किया जा सकता है, क्या क्रेडिट कई बार उस डिग्री में यूज किया जा सकता है। तो इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चन संस्थानों के मन में थे। तो हमने जो भी पॉसिबल चीज़ें हो सकती थी कमेटी ने उन सब चीज़ों को चर्चा की, डिस्कस किया, उनको एसओपीज़ में लाने का प्रयास किया है। और मैं ये भी नहीं कहता हूँ कि वो एसओपीज़ में जो जो चीज़ें आई हैं वो अपने आप में संपूर्ण है, क्योंकि ये इवॉल्विंग प्रोसेस है। जैसे जैसे समस्या आएंगी उनका समाधान हम लोग सब मिलके आपस में बैठ के ढूंढेंगे और उसका समाधान मिलेगा।
तो ये जो एसओपीज़ बनाए गए, इन एसओपीज़ ने एड्रेस किया उन चैलेंजेस को, तो आगे भी क्या ये प्रोसेस जारी रहेगी? क्योंकि चैलेंजेस शायद निकलते रहेंगे, कभी कोई नई तरह की समस्या उनके सामने आ सकती है। तो इसके लिए जैसे आपने एक कमेटी चेयर की थी, तो आगे भी क्या ये प्रोसेस जारी रहेगा क्रियान्वयन का को लेकर?
देखिए, ये जो चैलेंजेस हैं कोई दो संस्थानों की या दो हमारे स्टूडेंट्स की समस्या एक सी नहीं होगी।
हम्म।
जब भी संस्थान इस National Credit Framework को अपने यहाँ लगाएंगे या इम्प्लीमेंट करेंगे तो किन्हीं भी दो बच्चों की जो समस्याएं हैं वो एक सी होने वाली नहीं है। तो हर समस्या के लिए एसओपी बनाना संभव नहीं, लेकिन जो जो समस्याएं आएंगी उन समस्याओं का सबका समाधान संस्थान को, एक जो ऑटोनोमस इंस्टीट्यूशंस हैं उनको ये ऑटोनॉमी है कि वो उस समस्या का समाधान अपने आप निकाल सकते हैं। अगर वो समस्या का समाधान निकालने में उनको कोई दिक्कतें आ रही हैं तो अपने समकक्ष एक संस्थान की वो हेल्प ले सकते हैं कि उसने ऐसी समस्या के बारे में क्या किया। तो ये एक कोलैबोरेशन और एक आपस में एक दूसरे की लर्निंग से लर्न करने का टाइम है।
तो ये एक इस ऐसे समय में इन एस ओ पीज़ को लेके आना, कुछ समस्याओं को, क्योंकि जो जो कमेटी के सामने चीज़ें रखी गई, कमेटी ने सबके बारे में कुछ ना कुछ एस ओ पीज़ दिए हैं उनको, जिससे वो संस्थान लागू कर जाए। लेकिन ये बात सही है कि ये इवॉल्विंग प्रोसेस है, ये इवॉल्विंग प्रोसेस है और इस प्रोसेस को इवॉल्व करने में हमें सबको लगातार सतत प्रयास करने होंगे, तभी इसको संपूर्णतः हम लागू कर पाएंगे।
जी बिल्कुल, एक जो कोलैबोरेटिव एफर्ट है उसकी बहुत ज़रूरत है और आप I am sure already इस दिशा में काम कर रहे हैं।
बिल्कुल।
तो सर, इस शिक्षा प्रणाली में जो हम अब बात कर रहे हैं, स्किल्स पे बहुत जोर दिया गया है, तो स्किल्स को लेकर जो रिकमेंडेशंस हैं वो National Credit Framework में किस तरह से इंटीग्रेट किया जाना उसमें तय हुआ है?
जो National Credit Framework है वो ये कहता है कि 50% कोर्सेस वो स्किल डोमेन से हो सकते हैं, किसी भी कोर्स में, चाहे वो जनरल एजुकेशन है, टेक्निकल एजुकेशन है, तो 50 अप टू 50% कोर्सेज वो स्किल एजुकेशन से हो सकते हैं। तो कौन से स्किल कोर्सेज आप उसमें काउंट करेंगे और कर सकते हैं, इस विषय में एनसीवीईटी ने लार्ज नंबर ऑफ कोर्सेज को आइडेंटिफाई किया है। उनके पास बहुत बड़े-बड़े नंबर ऑफ कोर्सेज हैं, उन कोर्सेज को उनमें लेवल्स डिफाइंड हैं, वो किस लेवल का कोर्स है, उस लेवल कोर्सेज को संस्थान अगर ऑटोनोमस संस्थान है तो वो उन कोर्सेज को ले सकते हैं। अगर उनके पास उन कोर्सेज को पढ़ाने की और इवेल्युएट असेस करने की कैपेबिलिटीज़ हैं तो वो उनको अपने लेवल पे ही पढ़ा सकते हैं और अपने लेवल पे ही असेस कर सकते हैं और बच्चों को क्रेडिट अवार्ड कर सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा प्रावधान किया गया है। इसके अलावा अगर किसी संस्थान को लगता है कि ये जो कोर्सेज हैं वहाँ पर एनसीवीटी के जो कोर्सेज हैं या सेक्टर स्किल काउंसिल के कोर्सेज हैं उसमें नहीं है और वो अपना एक कोई कोर्स बनाना चाहते हैं, तो उसको उस कोर्स के आउटकम्स डिफाइन करने होंगे और उस कोर्स के आउटकम डिफाइन करने के बाद उस कोर्स का लेवल डिफाइन करना होगा कि ये इस लेवल का कोर्स है, 3.5 लेवल का है, 4 लेवल का है, 4.5 लेवल का है, 5 लेवल का है। तो उसके बाद आउटकम डिफाइन करने के बाद उन आउटकम के बेसिस पे उसका असेसमेंट करना होगा। तो ये सारे प्रावधान करने के बाद वो उस स्किल के कोर्स को संस्थान भी बना सकता है और रन कर सकता है। इसके अलावा बहुत सारे संस्थानों ने बहुत सी, क्योंकि बहुत से स्किल प्रोवाइडर प्राइवेट सेक्टर में भी हैं जो इस विषय में काम कर रहे हैं और उनके कोर्सेज भी काफ़ी यूज़फुल हैं, काफ़ी अच्छे हैं और उनके लेवल्स भी हैं। उनको सेक्टर स्किल काउंसिल्स ने और एनसीवीटी ने रिकॉग्नाइज़ किया हुआ है। तो उन कोर्सेज को भी आप अपने नॉर्मल करिकुलम के साथ उनको क्रेडिट अवार्ड करते हुए उन कोर्सेज को भी चला सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा डोमेन है, होराइजन है, जहाँ पर स्किल के कोर्सेज को आप रन कर सकते हैं और बच्चे इनका लाभ उठा सकते हैं।
तो सर आई थिंक ये बहुत ही फॉरवर्ड लुकिंग बात है कि आपने जैसे बताया कि वो खुद के स्किल कोर्सेज भी डेवलप कर सकते हैं।
राइट।
तो सर कोई आवश्यकता ऐसी है कि उनको किसी तरह की मंजूरी चाहिए होगी या कोई किसी तरह का गो हेड चाहिए होगा कहीं से?
नहीं, उनको किसी की भी मंजूरी नहीं चाहिए। इसमें दो विषय हैं कि अगर कोई यूनिवर्सिटी है और वो यूनिवर्सिटी अपने बच्चों को वो कोर्स अवार्ड करना चाहती है, जो स्किल का कोर्स है, एनसीवीटी की ने उसको अप्रूव किया हुआ है, तो वो उस कोर्स को एज इट इज़ एनसीवीटी के यहाँ से ले सकती है, लेकर वो अपने बच्चों के यहाँ रन कर सकती है, चला सकती है, पढ़ा सकती है, असेसमेंट करके क्रेडिट अवार्ड कर सकते हैं। लेकिन एक ऐसी स्थिति भी हो सकती है कि वो कोर्स बहुत अच्छा हो और आपके संस्थान के बच्चों के अलावा बाहर के संस्थानों के या बहुत से वर्किंग प्रोफेशनल उस कोर्सेज को करना चाहें जो आप अपने संस्थान में चला रहे हैं, तो ऐसे केसेस में जो बच्चे आपके सिस्टम में नहीं हैं, जो स्टूडेंट्स आपके सिस्टम में नहीं हैं, तो उसके लिए आपको एनसीवीटी या सेक्टर स्किल काउंसिल की मंजूरी लेकर असेसमेंट कराकर आप उनको सर्टिफिकेट इशू कर सकते हैं।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद इस जानकारी के लिए सर। अब एक सवाल अंत में जो आता है दिमाग में वो ये है कि जो मल्टी डिसिप्लिनरी एजुकेशन है उस पर बहुत बड़ा फोकस है अब आजकल हमारा, तो National Credit Framework उसको किस तरह से बढ़ावा देने वाला है?
देखिए, National Credit Framework का सबसे बड़ा एडवांटेज मल्टी डिसिप्लिनरी एजुकेशन है कि बच्चा जिस तरह की उसकी रुचि है उस तरीके की एजुकेशन वो प्राप्त कर सकता है। अगर कोई बच्चा, सपोज मैं इंजीनियरिंग की अगर बात करूं, इंजीनियरिंग में चाहते हुए उस, उसने इंजीनियरिंग में एडमिशन लिया है, उसका म्यूज़िक में इंटरेस्ट है, तो वो म्यूज़िक के क्रेडिट्स भी अर्न कर कर अपनी डिग्री में जोड़ सकता है। तो ये प्रावधान National Credit Framework ने उसको दिया है। अब ये कैसे होगा, कैसे करने के लिए अगर, अगर हम ये माने कि बच्चे को 50% क्रेडिट्स अपनी इंजीनियरिंग से चाहिए, कोर इंजीनियरिंग से चाहिए, हर संस्थान को डिसाइड करना होगा कि उसको कोर इंजीनियरिंग में कितने क्रेडिट्स करने हैं और 50% या जितने भी परसेंट के क्रेडिट्स वो डिसाइड करता है वो बाहर से कर सकता है, जिसमें स्किल के क्रेडिट्स भी होंगे। तो ये सारा चीज़ करने के बाद अगर बच्चा म्यूज़िक में रुचि रखता है और म्यूज़िक में वो उस लेवल के कोर्सेज करता है किसी यूनिवर्सिटी के द्वारा या स्वयं पर, तो वो उस लेवल के होने चाहिए। अगर फोर लेवल से मतलब ये है कि अगर बच्चा 4.5 लेवल पे है तो 4 पॉइंट लेवल के म्यूज़िक के कोर्सेज होने चाहिए, उनका असेसमेंट हुआ होना चाहिए, वो उन क्रेडिट्स को भी यूनिवर्सिटी अपने यहाँ काउंट कर सकती है और वो बच्चे की डिग्री का पार्ट होंगे। तो ये एक बहुत बड़ा प्रावधान National Credit Framework ने दिया है, जहाँ पर बच्चे अपनी रुचि से अपनी डिग्री को कस्टमाइज कर सकते हैं। ये कस्टमाइजेशन ऑफ द डिग्री एक वाला कॉन्सेप्ट भी National Credit Framework से खुलता है।
जी, I am sure ये जो नया बदलाव आने वाला है और जो आता जा रहा है उससे हम सब, हमारे सब छात्र, हमारे सारे शिक्षा संस्थान बहुत अच्छे से लाभान्वित होंगे। और सर बहुत बहुत धन्यवाद, आप आज हमारे पास आए, आपने समय निकाला। जितने भी छात्र हैं और जो संस्थान हैं, उनके अधिकारीगण हैं, वो बहुत उनको लाभ हुआ होगा और वो उठाएंगे फ़ायदा आने वाले समय में इन सब प्रावधानों का। सो
विकास जी, आप सही कह रहे हैं कि मैं एक चीज़ और कहना चाहूँगा इसमें, ये एस ओ पीज़ जो हमने जो बनाई हैं, they are just only the enabling process. ये अनेबलिंग प्रोसेस है। आप इससे अलग सोचकर, इससे आगे सोचकर भी संस्थान अपने यहाँ National Credit Framework, multiple entry exit, counting of credit, skilling, इन सब चीज़ों को आप सोच सकते हैं। एक प्रावधान जिसका मैं आपसे अभी जिक्र करना चाहूँगा, अगर समय है तो मैं दो मिनट में उस चीज़ को भी क्लियर करूँगा कि एक बड़ा जो कॉन्सेप्ट है वो recognition of the prior learning. अगर आपने आपकी किसी चीज़ में आपकी महारत है लेकिन उसके आपको क्रेडिट नहीं मिले हुए हैं और आपने वो महारत हासिल की हुई है एक सर्टेन लेवल की, तो उसका भी क्रेडिटाइजेशन करने का प्रावधान National Credit Framework में है, जिसको कहते हैं recognition of prior learning, RPL। इसमें क्या है कि अगर मुझे लगता है कि कोई बच्चा जिसके पास फॉर्मल डिग्री नहीं है, इंजीनियरिंग की डिग्री नहीं है, लेकिन साइबर सिक्योरिटी में उसकी महारत है, तो एक संस्थान अगर उसमें एडमिशन वो कहीं जाता है, उसमें एडमिशन लेता है, तो उसकी वो साइबर सिक्योरिटी की एक टेस्ट के द्वारा संस्थान उसकी कैपेबिलिटीज़ को एसेस करेगा और उसको क्रेडिट अवार्ड करके उसको एक सर्टिफिकेशन भी कर सकता है। तो कहने का मतलब ये है कि अगर आपके पास महारत है और उस महारत का आपके पास सर्टिफिकेशन नहीं है, तो रिकॉग्निशन ऑफ प्रायर लर्निंग द्वारा आप डिग्री और सर्टिफिकेट पा सकते हैं। ये प्रावधान भी National Credit Framework आपको देता है।
वाह, ये जो कुछ भी आपने पास्ट में किया है उसको भी व्यर्थ नहीं जाने दिया जाएगा।
Right,
सो NEP ने ये भी एक प्रावधान रखा है। This is wonderful to know, बहुत अच्छा लगा ये जानकर। तो एक बार फिर बहुत बहुत धन्यवाद सर आपके समय निकालने का, हमारे पास आके हमसे बात करने का। I am sure सब लोग इससे बहुत लाभान्वित रहने वाले हैं।
thank you, thank you very much. नमस्कार।
नमस्कार सर। जैसा कि आपने देखा और सुना, श्री राजीव कुमार जी ने National Credit Framework के कुछ अहम पहलुओं पर बहुत ही ठोस जानकारी हमें दी है। मुझे विश्वास है इस जानकारी का लाभ सभी छात्र और उच्चतर शिक्षा संस्थानों के अधिकारीगण उठाएंगे और NEP 2020 को एक सफल मिशन के रूप में स्थापित करने में अहम रोल अदा करेंगे।